Hello and good morning everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंग्लिश के कुछ न्यू वर्ड सिखाने वाली हूँ, हिंदी में सिखाऊंगी ताकि आप बिल्कुल अच्छे से समझ पाओ। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो वर्ड है हमारा वो है मिसोगनिस्ट, ठीक है, जिसे हम प्रोनाउंस करते हैं मिसोगनिस्ट, मिसोगनिस्ट, ठीक है। इसकी स्पेलिंग होती है M I S O G Y N I S T, ठीक है, मिसोगनिस्ट, मिसोगनिस्ट, ठीक है। मिसोगनिस्ट का मतलब होता है a person who hates woman, एक कोई ऐसा पर्सन जो वुमन से नफरत करता हो, पसंद ना करता हो, ठीक है। कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कि वुमन को, लेडी को पसंद नहीं करते हैं, उन्हें हम मिसोगनिस्ट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ग्लटन। ग्लटन की स्पेलिंग होती है G L U T T O N, glutton, ठीक है। कभी भी इंग्लिश में ना डबल टी या डबल सी नहीं होता है। यहाँ पे जो मैंने लिखा है टी टी, तो इसको हम लोग अलग अलग प्रोनाउंस करेंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि हम लोग यहाँ पे बोलेंगे G L U double T O N, ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। हम कैसे बोलेंगे G L U T T O N, glutton. Glutton means होता है a person who eats too much. कुछ ऐसे व्यक्ति जो बहुत ही अधिक खाते हों उन्हें हम ग्लटन बोलते हैं, ग्लटन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एक्सटेम्पो। एक्सटेम्पो की स्पेलिंग होती है E X T E M P O R E, extempore, okay, E X T E M P O R E, extempore. It's, it is also pronounce as extempore. कुछ लोग इसको बोलेंगे extempore, extempore, no, it's extempore, extempore, right. Extempore means होता है speech given without preparation, speech given without preparation, यानी कि अगर आप किसी स्पीच देने वाले हैं अपने स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, और उसका प्रिपरेशन आपने नहीं किया है, आप सीधा स्टेज पे जाते हो, बोलते हो, तो वो एक्सटेम्पर हो गया। जैसे कि आपके स्कूल के प्रिंसिपल हो गए, वो अपने स्पीच का प्रैक्टिस नहीं करते हैं, वो डायरेक्टली माइक पे आते हैं और वो बोलते हैं कि क्या हमें बोलना है, स्टूडेंट्स के सामने क्या बातें करनी है हमें, राइट। उसे हम क्या बोलेंगे, एक्सटेम्पर बोलेंगे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा nepotism, which is very much popular nowadays, ठीक है। नेपोटिज्म की स्पेलिंग होती है N E P O T I S M, nepotism, nepotism, nepotism नहीं होता है, नेपोटिज्म होता है, nepotism, N E P O, nepo T I S M, nepotism. ठीक है, नेपोटिज्म मीन्स होता है giving unfair advantage to his family by giving jobs to them. ठीक है, किसी भी क्षेत्र में किसी भी चीज़ को लेकर के अगर आप, आपको वो चीज़ आता नहीं है अच्छे तरीके से, लेकिन फिर भी आप उस चीज़ को लेकर के एडवांटेज देते हो, आप जॉब के लिए अप्लाई करवाते हो, तो वो नेपोटिज्म हो गया। Nowadays it it is very much popular nepotism word, आप सभी ने सुन रहे होंगे कि नेपोटिज्म होता क्या है। अब पता चल गया इसका मतलब क्या होता है, giving unfair advantage to his family by giving jobs to them, known as nepotism. All right, next word है हमारा डैपर। डैपर की स्पेलिंग है D A P P E R. मैंने आप लोगों को यहाँ पे बतलाया ना ग्लटन का G L U T T, T अलग होगा, टी दोनों अलग अलग हम प्रोनाउंस करेंगे। ठीक है, वैसे ही डैपर में भी D A P P E R, कभी भी डबल पी नहीं होगा। ठीक है, D A P P E R, dapper. ठीक है, डैपर मतलब क्या होता है, a person who is good in appearance and has a macho looks. Like Hrithik Roshan को आप देखो कितने अच्छे वो दिखते हैं एंड कितने मतलब माचो लुक्स लगता है, right. A person who is good in appearance and has a macho looks. ठीक है, सो आई जस्ट होप कि आपको आज के इस वीडियो में मैं अच्छे तरीके से इंग्लिश बोलना सिखा पाई होंगी। And if you like this video please इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा एंड हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।